Bismillahirrahmanirrahim. Dear students of LLB Part 1, welcome to the video lecture series of uh, Philosophy of Law. Today we are going to discuss our handout number 2 and that is historical development of law. कानून किस तरह बना, what are the different stages regarding the historical development of law, इस हैंडआउट में हम इसको डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट उसी तरह हमारी जो पहली हेडिंग आएगी वो इंट्रोडक्शन रिगार्डिंग लॉ की आएगी। आप स्टूडेंट्स को एक मेरी तरफ से सजेशन ये है कि आप थोड़ा सा रिसर्च किया करें। तो रिसर्च में ये होगा कि आप सबसे पहले जो भी हैंडआउट आपको प्रोवाइड किया जाता है या जो भी टॉपिक आपको समझाया जाता है या जिससे रिलेटेड आप अपनी असाइनमेंट प्रिपेयर करते हैं, उसमें आप कम अज़ कम रिलेटिंग टू दैट टॉपिक आप दो जो है वो कोटेशंस लाजमी ढूंढा करें। एक कोटेशन आप इंट्रोडक्शन में ऐड किया करें और एक कोटेशन जो है आप वो कंक्लूजन जो कि लास्ट हेडिंग होती है किसी भी असाइनमेंट की, उसमें आप ज़रूर इनकॉर्पोरेट किया करें। इससे एक तो जो एग्जामिनर जब आपके क्वेश्चन को चेक करेगा तो ये इम्प्रेशन उसके माइंड में जाता है कि बच्चा जो है उसने खुद रिसर्च की है, इस चीज़ को जो है वो खुद इसके ऊपर इसको सर्च करके और इसको क्रिएट किया है, यानी कि वो जस्ट ये नहीं कर रहा कि उसको कोई बनी बनाई चीज़ मिली है और उसने इसको क्रैम करके जो है एज इट इज़ लिखा है। सो अपने टॉपिक की तरफ आते हैं, historical development of law. सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन देंगे relating to history of law कि कानून जो है वो किस तरह बना, कौन कौन सी डिफरेंट स्टेजेस हैं जिस तरह कानून जो है वो इवॉल्व हुआ। अब इवॉल्व मीन इर्तका होना, वक्त के साथ साथ जो है वो परवान चढ़ना, वक्त के साथ साथ उसका इर्तका होना और उसकी डेवलपमेंट होना, ये होता है स्टेजेस ऑफ एवोल्यूशन जो है। सो कानून जो है वो इवॉल्व हुआ time to time. Second heading जो है आपकी वो मीनिंग्स की आ जाएगी, जिसमें आप मीनिंग्स ऑफ लॉ। अच्छा, एक चीज़ जो आप लोगों ने अपने माइंड में ज़रूर रखनी है, कुछ स्टूडेंट्स ये गलती करते हैं कि वो ये जो वर्ड डेफिनेशन इसमें हेडिंग में लिखते हैं वो मीनिंग का लिख देते हैं। ये प्रॉपर वर्ड नहीं है, प्रॉपर वर्ड मीनिंग्स है। आपने मीनिंग और एस आगे ज़रूर यूज़ करना है, मीनिंग सिर्फ नहीं लिखना। फॉर एग्जांपल अगर आप लॉ को डिफाइन कर रहे हैं या लॉ के किसी क्वेश्चन को कर रहे हैं तो आप अगर ये लिख देते हैं कि मीनिंग ऑफ लॉ, तो ये एक ग्रामेटिकली सेंस जो है ये ठीक नहीं है। मीनिंग्स ऑफ लॉ, इस तरह आपने इस हेडिंग को लेके चलना है। एक से दो आप मीनिंग लिख लें। मीनिंग्स में जो है वो ज़रूरी नहीं है कि आप रेफरेंस कोट करें, जस्ट आप पॉइंट दे दें, एक पॉइंट में उसको मीनिंग लॉ का जो है वो लिख दें, या कहीं से भी आप जो है वो मीनिंग ऑफ लॉ आप उठा के जो है लिख सकते हैं। थर्ड हेडिंग आपकी आएगी डेफिनेशंस ऑफ लॉ।
जब भी आप किसी भी क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर रहे हैं तो आप ये देखें कि बेसिकली एग्जामिनर जो है वो आपसे किस मौजू के बारे में पूछ रहा है। वो चाहे आपसे law and its definition by the various jurist पूछ रहा हो, वो आपसे historical development of law के बारे में पूछ रहा हो, वो आपसे सोर्सेज ऑफ लॉ के बारे में पूछ रहा हो। तो इन तीन जो मैंने अभी आपको एग्जाम्पल टॉपिक्स की दी हैं, तो बेसिकली इनका मौजू क्या है, वो कानून है, लॉ है। तो आपने ऐसा कोई भी अगर क्वेश्चन आता है कि जिसमें मौजू जो है वो कानून का हो, तो आपने उसमें कम अज़ कम, कम अज़ कम जो है तीन या चार डेफिनेशन आपने ज़रूर लिखनी है। अब उसके बाद फोर्थ हेडिंग अगर आप देखें तो ये, आ रही है जो हमसे क्वेश्चन एग्जामिनर ने पूछा है, historical development of law क्या है। और याद रखें एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप पास, क्वेश्चन पेपर्स को उठाएं तो आपको ये पता चलेगा कि ये क्वेश्चन भी मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, मीनिंग देयर बाय कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। सो ये थोड़ी सी मैंने ज़रा इस हेडिंग में टाइमलाइन दी है कि किस तरह कानून जो है वो हिस्टोरिकली इवॉल्व हुआ। तो वन बाय वन हम इसको देखते हैं। देखें, जब कानून नहीं था दुनिया में, जब कानून इस तरह एक प्रॉपर लीगल ऑर्डर नहीं था, तो दुनिया में कस्टम्स थी, रिवायात थी। लोग क्या करते थे, उनकी अपनी ट्रेडिशंस थी, रस्म रिवाज थे, रिवायात थे। वो क्या करते थे, उनके मुताबिक अपने ज़िंदगी का गुज़र बसर करते थे, अपने फ़ैसले करते थे। फॉर एग्ज़ाम्पल, जिस तरह एक जिरगा सिस्टम होता था कि किसी भी इलाके में जो है एक किसी भी शख्स को जो ये इख्तियार दे दिया जाता था कि अगर इलाके में कोई भी ऐसा अमल करेगा कि जिसकी वजह से उस इलाके की जो सोसाइटी है वो सोशल नॉर्म्स जो हैं वो डिस्टर्ब होंगे, तो वहाँ पे क्या होता था, वो शख्स फिर अपनी अकल के मुताबिक, शऊर के मुताबिक, विजडम के मुताबिक फ़ैसला करता था। तो इस किस्म की रवायात होती थी। बट कुछ कस्टम्स ऐसे भी थे कि जो मोरालिटी पे बेस नहीं भी करते थे, लेकिन कस्टम्स थे। उस वक्त चूँकि कानून नहीं था, एक प्रॉपर लीगल ऑर्डर नहीं था, तो लोग अपनी सोसाइटी को फॉर्मलाइज करने के लिए, एक प्रॉपर ऑर्डर में चलाने के लिए वो उन्होंने कुछ अपनी कस्टम्स या रिवायात जो हैं अपनी इलाके की वो बनाई हुई होती थी। उसके बाद हम देखते हैं कि 1760 बीसी में दुनिया में पहला रिटन कानून आया। दुनिया में फर्स्ट जो रिटन लॉ आया दुनिया में, उसका नाम है कोड ऑफ हेमोराबी, और ये आया 1760 बीसी में। अब हेमोराबी क्या है? हेमोराबी बेसिकली एक किंग था।
मेसोपोटामियम सिविलाइजेशन थी। बेसिकली तीन जो बड़ी सिविलाइजेशन है, अगर आप एक बुक में सजेस्ट करूंगा आपको, क्लैश ऑफ civilizations, इस बुक को आप ज़रूर पढ़ें। ये इजीली आपको जो है वो आ, मिल जाएगी इंटरनेट पे भी, पीडीएफ फॉर्म में, पीडीएफ ड्राइव की वेबसाइट पे जाके भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और इजीली जो आप इसको पढ़ सकते हैं, क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन। अब इसमें, इस बुक में आप देखेंगे कि जब आ, इंसान ने दुनिया में आ, एक प्रॉपर वे में रहना शुरू किया तो वो मुख्तलिफ़ जगहों पर आके इंसानों ने आबादियाँ बनाना यानी कि आबाद होना वो शुरू हो गए। तो अब एक चीज़ जो कॉमन है, इंसान को ज़िंदा रहने के लिए जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है वो होता है पानी। तो तीन जो सबसे बड़ी सिविलाइजेशन थी दुनिया में, वो अब जिस तरह नाइल सिविलाइजेशन थी, इंडस सिविलाइजेशन थी और थर्ड ये जो मेसोपोटामियम सिविलाइजेशन थी, ये दरियाओं के किनारे पर ही थी। दरियाए नील के किनारे पर थी इंडस सिविलाइजेशन, दरियाए सिंध के किनारे पर थी और इसी तरह मेसोपोटामियम सिविलाइजेशन। जब ये जो इलाका है मेसोपोटामियम, ये बेसिकली आज के हवाले से अगर आप देखें तो दरियाए दजला और दरियाए फरात जो हैं, जिस जगह पे जाके मिलते हैं, क्रॉस लगाते हैं, आप अगर मैप को देखें तो ये इराक ईरान का कोई एरिया बनता है वहाँ पे जाके, तो वहाँ पे ये दोनों दरियाए दजला और दरियाए फरात जो हैं ये क्रॉस करते हैं। वो जो पॉइंट है उसको मेसोपोटामिया कहा जाता है और वहाँ पे ये सिविलाइजेशन जो है जाके आबाद हुई। और इसी सिविलाइजेशन का एक किंग था जिसका नाम था किंग हेमुरबी। अब उस सिविलाइजेशन में मुख्तलिफ अकवाम जो है वहाँ पे थी, उसमें एक कौम जो है जिसे हाँ बेबीलोनियन जो है वो कास्ट बोला जाता है। तो बेसिकली किंग हेमुरबी जो था वाज अ बेबीलोनियन किंग और ये मेसोपोटामियम सिविलाइजेशन में ये किंग था। तो इसने क्या किया, first time in the history of the world written कानून लेके आया, यानी कि दुनिया में पहला जो रिटन कानून है उसको कोड ऑफ हेमुरबी बोला जाता है। और ये एक कोनीफर लैंग्वेज में था। अगर आप गूगल पे सर्च करें कोड ऑफ हेमुरबी तो आपको इसकी पिक्चर्स जो है मिल जाएंगी। ये एक स्लैब यानी कि एक पत्थर जो है उसके ऊपर ये लिखा हुआ था पूरे का पूरा कानून, और ये राउंड शेप में एक आपको चट्टान नुमा पत्थर मिलता है। आप बेशक इसको गूगल पे सर्च करेंगे आपको इसकी हिस्ट्री ओवरऑल मिल जाएगी। तो ये एक चट्टान नुमा पत्थर था राउंड शेप में, और इसके इर्द गिर्द राउंड शेप में ही पूरे का पूरा जो वो कोड था, वो जो कानून था, जो कि Babylonian king of Mesopotamian civilization जो हेमुरबी था, किंग हेमुरबी, उसने इसके ऊपर पूरे का पूरा कानून जो है वो लिखा था। और ये 282 इसके रूल्स थे टोटल जो ये कोड ऑफ हेमुरबी के थे। तो दुनिया में ये पहला रिटन कानून जो है वो आया। इसके साथ आपने देखा कि मैंने एक कोटेशन जो है वो किंग हेमुरबी की कोट की है। वो कहता है कि the first duty of government is to protect the powerless from the powerful. हुकूमत की या रियासत की पहली जिम्मेदारी क्या है कि उन अशखास को, उन लोगों को जो कि पावरलेस हैं, जिनके पास ताकत नहीं है, जो कि मजलूम हैं, उनको ताकतवर लोगों से बचाना हुकूमत की पहली जिम्मेदारी है। तो ये किंग हेमुरबी जो है इसकी ये कोटेशन है। इसी तरह आपको मैं बार बार एक चीज़ क्लास में भी बताता हूँ और यहाँ पे ऑनलाइन लेक्चर सीरीज़ में भी बता रहा हूँ कि आप लोग जो है कोटेशंस को ज़रूर, रेलेवेंट कोटेशन जो है उसको ज़रूर आप लोग इनकॉर्पोरेट किया करें अपनी असाइनमेंट में। नेक्स्ट डेफिनेशन की तरफ आते हैं जी, सोलोन्स लॉ। सेकंड जो कानून दुनिया में आया उसको बोला जाता है सोलोन्स लॉ, और ये आया सिक्स्थ सेंचुरी बीसी में। सोलोन बेसिकली एक एथियन था और ये एक पॉलिटिशियन था और फिर लॉ मेकर भी था, क्योंकि इसने कानून दिया। अब दुनिया में याद रखें, फर्स्ट टाइम जो लेजिस्लेटिव बॉडी, यानी कि जिसे हम आज लेजिस्लेचर बोलते हैं या पार्लियामेंट बोलते हैं, दुनिया में पहली मर्तबा जिस शख्स ने लेजिस्लेटिव बॉडी जो है वो कॉन्स्टिट्यूट की कि ऐसी एक आ, आ, कुछ अशखास पे मुश्तमिल एक ऐसी बॉडी बनाई कि जिसका काम रियासत के लिए कानून बनाना था, वो ये सोलोन था जिसने जो है वो आ, इस बॉडी को कॉन्स्टिट्यूट किया। अब उस टाइम पे एक कॉन्सेप्ट पाया जाता था सेवन वाइज मैन का, कि दुनिया में सात दाना लोग, और इसने जो बॉडी अपनी कॉन्स्टिट्यूट की थी उसमें जो सात अशखास इसने बिठाए थे उनको सेवन वाइज मैन का नाम दिया गया था। थर्ड हेडिंग की तरफ आते हैं हम, लॉ ऑफ ट्वेल्व टेबल। सोलोन्स लॉ के बाद एंशियंट रोम में आपको यहां पे दो डेट्स नजर आ रही हैं, 451 एंड 450 बीसी। 451 बीसी में जब ये कानून बना था तो ये 10 टेबल थे, यानी कि 10 वो स्लैब्स थी जिनके ऊपर ये कानून लिखा हुआ था। लेकिन 450 बीसी में जाके ये 12 ब्रॉन्ज टेबल जिनके ऊपर ये कानून लिखा गया। अब हर टेबल के ऊपर, हर स्लैब के ऊपर मुख्तलिफ कानून था। फॉर एग्जांपल एक स्लैब के ऊपर जो है वो मैरिजेस के कवानीन थे, एक स्लैब के ऊपर जो है वो उनके अपने रिलीजन के कुछ कानून थे, एक स्लैब के ऊपर जो है वो प्रॉपर्टी के कुछ कानून थे। तो टोटल ये 12 टेबल्स थी, 12 स्लैब्स थी जिनके ऊपर ये कानून जो है बना और इसको लॉ ऑफ 12 टेबल का नाम दिया जाता है। उसके बाद फिर क्लासिकल ज्यूरिस्ट का ईरा आता है। अब ज्यूरिस्ट मैंने आपको बताया था कि a person having command on law. अब लॉ के ऊपर कमांड कैसे आती है कि जब आप फिलोसॉफिकल अप्रोच टुवर्ड लॉ आती है तो तब उस शख्स की लॉ के ऊपर कमांड आती है। अब देखें, इन्वेस्टिगेटिव स्टडी करना कानून के ऊपर ज्यूरिस्ट का काम है और इन्वेस्टिगेटिव स्टडी होती है एग्जिस्टिंग फैक्ट के ऊपर। तो यहाँ से चीज़ों को अगर आप इंटरलिंक करें तो क्लासिकल ज्यूरिस्ट ईरा से पहले कानून दुनिया में आ चुका है। कैसे आ चुका है? कोड ऑफ हेमुरबी भी आ चुका है, सोलोन्स लॉ भी आ चुका है, लॉ ऑफ ट्वेल्व टेबल भी आ चुका है। तो अब दुनिया में कानून जो है वो एक एग्जिस्टिंग फैक्ट हो चुका है। जब कानून एक एग्जिस्टिंग फैक्ट हो गया है तो अब उस कानून के ऊपर लोगों ने इन्वेस्टिगेटिव स्टडी करना शुरू कर दी। अब रोमन ज्यूरिस्ट जो थे उन्होंने कानून के ऊपर इन्वेस्टिगेटिव स्टडी करना शुरू कर दी। तो यहाँ से ये जो ईरा है इसको तकरीबन ये फर्स्ट सेंचुरी बीसी से लेके third century AD, first century BC से तकरीबन middle of the third century AD जो है इसमें क्लासिकल ज्यूरिस्ट का ईरा हमारे पास आता है। मुख्तलिफ जो क्लासिकल ज्यूरिस्ट हैं, जिसमें हमने अल्पाइन की डेफिनेशन भी डेफिनेशन ऑफ लॉ में हमने देखा था, वो भी इसी क्लासिकल ज्यूरिस्ट ईरा में आता है। तो मुख्तलिफ ज्यूरिस्ट ने जो है अब कानून के ऊपर अपनी अपनी आरा देना शुरू कर दी, अपनी अपनी राय देना शुरू कर दी और कानून को मुख्तलिफ अंदाज से अपने अपने रिसर्च की बेस पे, अपने अपने इन्वेस्टिगेटिव स्टडी की बेस पे कानून को जो है वो डिफाइन करना शुरू कर दिया। उसके बाद क्या होता है जी, 476 एडी में जाके वेस्टर्न रोमन एम्पायर जो है वो कोलैप्स हो जाती है। 478 एडी में क्या होता है, वेस्टर्न रोमन एम्पायर कोलैप्स होती है और पावर जो है वो शिफ्ट हो जाती है चर्च के पास। इससे पहले हमने देखा कि पावर किंग के पास है, सॉवरन के पास है, अल्टीमेट पावर है, एब्सोल्यूट मोनार्की है। अब यहां पे पावर क्लैश आता है, पावर क्लैश। अब क्लैश कैसे आता है? अब पावर एक साइड पे चर्च के पास आ गई और दूसरी साइड पे किंग के पास आ गई। यहां से पावर क्लैश शुरू होता है, यानी कि पावर जो है वो डिवाइड हो गई वेस्टर्न रोमन एम्पायर के कोलैप्स होने के बाद, और पावर जो है वो चर्च के पास आ जाती है। उसके बाद हम ये देखते हैं कि 529 से 534 एडी का जो टाइम पीरियड है इसमें एक किंग आता है। अच्छा, ये जो किंग है ये बैजेंटाइन एम्पायर से था, बैजेंटाइन, बाजंतीन भी बोला जाता है, बैजेंटाइन एम्पायर से ये किंग था, किंग जस्टिनियन वन। अब ये किंग जस्टिनियन वन जो है, अच्छा जब मैं आपको सिविलाइजेशन का बताता हूं तो एक सिविलाइजेशन में मुख्तलिफ एम्पायर हो सकते हैं। जिस तरह मैंने आपको बताया था कि मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन में बेबीलोनियन एम्पायर था पूरे का पूरा, अब बेजेंटाइन भी एक एम्पायर है जो कि एग्जिस्ट करता है, अ, 529 एडी से ऑनवर्ड जाके, बेजेंटाइन एम्पायर। और इसका किंग जो था वो किंग जस्टिनियन वन, उसने क्या किया, उसने भी एक कानून बनाया और उस कानून का नाम था Corpus Juris Civilis. Corpus mean body, Juris mean law and Civilis mean civil, यानी कि बॉडी ऑफ सिविल लॉ। अब सिविल से यहाँ वो मुराद ले रहा है state, civil law mean law of the state. अब इसका जो जस्टिनियन कोड है वो चार, अ, वॉल्यूम्स पे मुश्तमिल था। वो, अ, इन डिटेल जो है मैंने आपको क्लास में जब ये लेक्चर हुआ था उसमें बताया था कि एक वॉल्यूम जो है उसमें इसने तमाम के तमाम कवानीन जो ऑलरेडी प्री एग्जिस्टिंग कवानीन थे, कोड ऑफ हेमुराबी से लेके वगैरह वगैरह जितने भी कवानीन आए उनको इसने कंपाइल किया और उनको कलेक्ट किया और एक जो है कंपाइल्ड वॉल्यूम जो है इसने अपने, अ, जस्टिनियन कोड का निकाला। फिर इसी तरह इसने जो उसका सेकंड वॉल्यूम है उसमें इसने क्या किया कि तमाम के तमाम कवानीन को बिल्कुल एक, अ, आम यानी कि, अ, ऐसी, अ, लैंग्वेज में ताकि जो वो हर किसी को वो समझ आ सके, आसान ज़बान में उसने उस कानून को जो है वो इंटरप्रेट किया। तो इसी तरह इसके चार वॉल्यूम्स बनते हैं। आगे जाते हैं जी, फर्स्ट यूनिवर्सिटी ऑफ लॉ हम देखते हैं कि 1080 एडी में यूरोप में पहली यूनिवर्सिटी बनती है कि जो कानून की यूनिवर्सिटी थी जिसमें कानून पढ़ाया जाता था। अब यहाँ पे जो सब्जेक्ट वहाँ पे पढ़ाए जाते थे, एक तो कॉमन लॉ और एक सिविल लॉ। सिविल लॉ जो कि किंग जस्टिनियन वन ने बनाया और कॉमन लॉ वो सारे का सारा जो इस जस्टिनियन लॉ से पहले का था, ये दो सब्जेक्ट्स जो है कानून की डिग्री में पढ़ाया जाता था। फिर उसके बाद डेवलपमेंट होती है, पूरी दुनिया में जो है वो लॉ की यूनिवर्सिटीज़ बनना शुरू हो जाती हैं और इनका जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो यूरोप से शुरू होता है। यूरोप में ये, अ, यूनिवर्सिटीज़, पहली यूनिवर्सिटी, अ, one zero, अ, एट ज़ीरो ए डी में बनी, फिर उसके बाद पूरी, अ, यूरोप में जो है वो यूनिवर्सिटीज़ का ईरा जो है वो स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद रोमन लॉ को जो है एक सब्जेक्ट का दर्जा दे दिया जाता है। उसके बाद अगर अब थोड़ा सा आप अगर मॉडर्न वर्ल्ड में आएँ तो 18वीं सदी के आखिर में, at the end of eighteen century, एक क्या किया गया कि नेशनल कोडिफिकेशन, यानी कि अब अगर किसी स्टेट ने किसी कानून को लागू करना है तो वो सबसे पहले उस स्टेट की जो लेजिस्लेटिव बॉडी होगी वो उस कानून की कोडिफिकेशन करेगी, यानी कि एक प्रॉपर तरीके से उसकी legislation होगी और वो प्रॉपर तरीके से उस मुल्क का एक रिटन कानून बनेगा, तो तभी उसकी इम्प्लीमेंटेशन हो सकती है। नेशनल कोडिफिकेशन का ये जो ईरा है ये, अ, at the end of eighteen century ये शुरू हुआ।
उसके बाद 19वीं सदी में अगर आप आके देखें तो अब इससे पहले जो भी हम देख रहे हैं, कानून या तो बादशाह बना रहा है या कोई लेजिस्लेटिव अथॉरिटी कानून बना रही है, तो बस ये दो ही जो है वो पावर्स थी। अब बेसिकली जो लेजिस्लेटिव बॉडी है वो भी डेलीगेटेड पावर है उसकी थ्रू मोनार्क यानी कि किंग की तरफ से, तो बेसिकली सॉवरन ही कानून बना रहा था। लेकिन नाइनटीन सेंचुरी में हम ये देखते हैं कि प्रेसिडेंट्स का कॉन्सेप्ट आ जाता है। अब प्रेसिडेंट क्या है कि इवन अगर लेजिस्लेचर एक कानून बना रहा है या एक किंग कानून बना रहा है, तो अब उस कानून के तनाजुर में अदालतें भी मौजूद हैं, अदालतें उस कानून के मुताबिक फ़ैसले कर रही हैं। तो एक और कॉन्सेप्ट जो है वो इमर्ज होता है कि प्रेसिडेंट के जजेस का भी जो फैसला है वो कानून का दर्जा रखता है। कॉन्सेप्ट ऑफ प्रेसिडेंट जो है वो नाइनटीन सेंचुरी में आता है। प्रेसिडेंट क्या होता है कि judgments, case laws, decision of the courts, अब वो जो डिसीजन ऑफ द कोर्ट हैं वो भी कानून का दर्जा रखते हैं। तो 19वीं सदी में प्रेसिडेंट्स जो है उनको भी कानून का दर्जा दे दिया जाता है। और आजकल के मॉडर्न वर्ल्ड में एक और जो कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा in the world of democracy जिसको प्रिवेल किया जाता है वो है रूल ऑफ लॉ। अब रूल ऑफ लॉ क्या है? रूल ऑफ लॉ का मतलब है कानून की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी। अब ये कॉन्सेप्ट हमें एवी डाइसे देता है। एवी डाइसे क्या कहता है हमें कि रूल ऑफ लॉ में तीन चीज़ें आती हैं कि अगर किसी स्टेट में ये तीन चीज़ें मौजूद हों, मीनिंग देयर बाय कि उस स्टेट में कानून की बालादस्ती है, कानून की हुक्मरानी है। पहली चीज़ क्या है? इक्वालिटी बिफोर लॉ, कानून की नज़र में सब बराबर हैं, कोई कानून से ऊपर नहीं है, कोई कानून से नीचे नहीं है, तमाम के तमाम कानून की नज़र में बराबर हैं, इक्वालिटी बिफोर लॉ है। अच्छा, कानून की नज़र में अगर सब बराबर हैं तो सुप्रामेसी ऑफ लॉ, लेकिन कानून उनसे ऊपर है। पहली बात, कानून की नज़र में सब बराबर हैं। दूसरी बात कि कानून उनसे ऊपर है, कानून उन सबसे ऊपर है और उसके नीचे सब के सब लोग जो हैं वो बराबर हैं। और third, respect to the judicial decisions या respect to the judicial precedent, कि अब आपने कानून को सुप्रीम किया, उसकी नज़र में सबको बराबर किया, लेकिन अब उस कानून की नज़र में अगर अदालतें भी फैसला करेंगी तो वो जुडिशियल प्रेसिडेंट जो हैं उनको भी रिस्पेक्ट दी जाएगी, यानी कि कानून का दर्जा जजेस के डिसीजन को भी दिया जाएगा। और जिस स्टेट में ये तीन चीज़ें एप्लीकेबल हों या अप्लाई हो रही हों तो मीनिंग देयर बाय कि उस स्टेट में रूल ऑफ लॉ है। ये थे हमारे कुछ पॉइंट्स।
Relating to historical evolution of law. Historical development of law भी ठीक है, लेकिन मैं सजेस्ट ये करूँगा कि ये इसका जो बेहतर जो टाइटल बनता है वो है हिस्टोरिकल एवोल्यूशन ऑफ लॉ, कानून का इर्तका। कानून का इर्तका कैसे हुआ, वन बाय वन मैंने आपको तमाम हेडिंग्स में बता दिया है। अब देखें, जिस तरह मैंने इंट्रोडक्शन में एक कोटेशन पुट की थी, उसी तरह कंक्लूजन में भी मैंने एक कोटेशन जो है वो पुट की हुई है। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।